नमस्कार बहुत स्वागा था देखने जो तिश्जरा हटके आपके साथ मैं हूँ आपका इश्टो फ्रेंड संतो संतोशी सूर कार राश्य परिवर्तन मेश राशी में सूर प्रवेश करेंगे 14 अप्रैल से लेकर 14 माई तक फिर 15 माई को ये ब्रिशब में आ जाएंगे भया मेश राशी सूर देव की अपनी उच्च राशी होती है उच्च राशी में जाहिर सी बात है कि दिब्य फल देते हैं और सिंग राशी से अगर हम कल्कुलेट करें सूर देव की अपनी राशी से तो नवे में में आ जाते हैं नवम में आते हैं तो भावाद भाव फलम सि धांत के अनुसार यह अपने आप में ही अनोखा बन जाता है अनोखा महा बिलक्षण और यहां से आरंभ होता है सूर्य का दिब्यफल तो मेज से लेकर मीन तक क्या मिलेगा आप सब को दिब्यफल इसकी पूरी जानकारी लेकर के आ गए हैं धड़कनों को ठाम कर बैठियेग क्योंकि हो सकता है आप गाड़ी खरीद ले घर खरीद ले बॉइफ्रेंड मिल जाए बच्चे का जर्म हो जाए घर की छत लद जाए गाड़ी की साइज बढ़ जाए बहुत सारी चीजे हो सकती है तो आईए बात कर लेते हैं मेज से लेकर मीन तक क्या रहेगा सूर्य का मह परिवर्तन वाला फल जानते हैं मेश राशी आपके लिए सूर्य का फल अनोखा है क्योंकि आपकी ही राशी में सूर्य देव प्रिवेश किये हैं लिहाजा कारी छेत्र में बड़ा फाइदा होगा हलांकि मैं बताऊं आपको कि राहू भी है साथ में लेकिन वो यूति फल तो अलग विशय हो गया यूति फल तो विशय अलग हो गया हम इंडिविजुल सूर्य पर ही आए हैं सूर्य को ही समझें आप लोग तो बड़ा फाइदा लाव की दृष्टी से मिलेगा यूति के दृष्टी से हानी वो विशय अलग है उस पर फिर कभी हम चर्चा करेंग ब्रिशब की बात करने तो आपके 12 अस्थान पर सूर्य की यूति जो है सूर्य का यूच चफल मिलने वाला है तो आपका विदेश से पेंडिंग जितना काम होगा उसमें गति आएगी और प्लस बाहरी लोगों से संबंदित कुछ बड़ा फाइदा होगा किसी से कुछ उधार लेना था तो वो मिल जाएगा किसी से कुछ आपका ही पैसा फॉसा था वो लेना है तो वो मिल जाएगा कोई बहुत ज़्यादा आपको आवाइट कर रहा था तो आवाइट नहीं करेगा तो ये सारी चीजें आपकी राशी से 12 में आकर सूरे दे देंगे मिथुनराशी लाब के कई गुना रास्ते बढ़ जाएंगे सेलरी इंक्रिमेंट बढ़ जाएगा कई तरह से आपको लाब होने वाला है बड़ा फाइदा रहेगा इसकी द्रिश्टि फल अलग विशय है मैं उस पर फिर कभी चर्चा करूँगा सूरी के परिवर्तन का लाब पहले आप जान लीजिए लाब ही लाब है फिलहाल तो लाब है लाब है हानी कौन देखता है जो फाइदा हो रहा है तो देखा जाएगा अब भई सव आ रहा है नब्वे खर्चों हो जाए तब बो तो दस बचे में करेगा करक राशी दसंभाव में है राज्य पक्ष का लाब पैत्रिक संपत्ति संपदा का लाब विवादों से मुक्ति का लाब कोट कचहरी में लाब प्रमोशन का लाब नई नौकरी का लाब जीवन में शुभता का लाब सिंग राशी भाग्य स्थान पर है सोरे धार्मिक यात्राओं का लाव मात्र सत्ता से लाव ननिहाल पक्ष का लाव धन का लाव मित्रों से लाव भाईयों से लाव क्योंकि 33 सब्टम में रहेंगे सब लावे लाव मिलेगा आपको और ब्रक्तित्त में लाव, इंटर्वियू में सफलता का लाव, ये सब लाव मिलेगा कन्यराशी, आपके अश्टम भाव में आएंगे अश्टम में आकर गुप्त ग्यान का लाव, अतींद्रिय ग्यान का लाव, गुप्त धन का लाव, कैश का लाव, मित्रों का लाव, कुटुम्ब का लाव, धन का लाव आदी मिलता हुआ दिखाई देता है सब्तम से दुतीर में रहेगा तो जाहिर सी बात है कि पति-पत्नी के बीच तनाव कम होगा तुला राशी आपके 7th house में आया है लिहाजा ससुराल पक्ष से लाव चाइसतरी होया पुरुष धन का लाव वैभो का लाव चतृत से ततृत में उत्चिका है मकान का लाब वाहन का लाव संथान का सुख लाव ब्रिश्चिक राशी वालों के लिए यह परिवर्तन छठे भाव में है गुप्त शत्रू पर विजय दिला देगा जितने भी गुप्त शत्रू हैं आपके उन पर आपको विजय मिल जाएगी और उके धन का लाव होगा जो कर्ज लिया था उससे मुक्ति मिलेगी इधर उधर की बातों से उल्जनों से मुक्ति मिलेगी धन का लाव होता जाएगा धनु राशी आपके पंचम भाव में हैं प्रेम संबंधों में लाव संतान सुक का लाव संतान पक्ष से लाव मकान का लाव चतुर्थ से दुतिय में आए हैं इधर उधर की बातों से मुक्ति नवेश हैं आपके गजब का फाइदा होगा अतिंद्रे ग्यान आदि से भी लाव होगा मकर राशी चौथे में रहेंगे मकान भवन भूम भवन का आदिका लाव अश्टमेश होकर क्या आए हैं अतिंद्रे ग्यान का लाव पति पत्नी के बीच थोड़ा बहुत बिवाद लेकिन बाकी चीजों में आपको फाइदा होगा कुंब राशी तृतिय कुछ बड़ा अवसर भी मिलने वाला है अंतिम राशी मीन दुतियस्त रहेंगे धन का लाव होगा कुटुम का लाव होगा संतान का लाव होगा परिवार में नन्हे महमान का अगवन होगा पति पत्नी की बीच तालमिल अच्छा बैठेगा शिग्र विवा के संयोग कहीं नकरात्मक है उस पर हम बात में चर्चा करेंगे सकरात्मक पक्ष आपने जरूर सुन लिया है इसकी दिष्ट सात्मी नीच की रहेगी और सूर्य के साथ राहू रहेगा तो उस पर हम चर्चा करने वाले हैं थोड़ा धैर रखें फिलहाल सूर्य की शांती के निमित ओ संतोश संतोश जी ने अपने तेरह वर्षों के कठो रिसर्च के बाद आप सब के खुशाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार ग्रहदीब समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीब आप सब के जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला स कैसी भी दशा कैसा भी ग्रहों का हो दुश प्रभाव बस एक ग्रहदीब आपके जीवन को भर देगा खुशियों से हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीब जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रहदीब, व्यापार के लिए बुद्ध ग्रहदीब, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हे तू महालक्ष्मी, कर्ज कोट विवाद मंगल ग्रहदीब, मॉडलिंग और एक्टरस बनने के लिए शुक्र ग्रहदीब तो अगर आपको भी खुशियों की चाहा है, मंगवाईए अपना खास ग्रहदीब, दीप एक, खुशियां अनेक